नमस्कार दोस्तों, मैं उदय लाड फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चाहिते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर वीडियो देखने वाले हर मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों थंबनेल देखा, टाइटल पढ़ा। हाँ दोस्तों, सामान्य मुर्गी पालक भाइयों के लिए सबसे महत्वपूर्ण वीडियो कि आप गर्मियों के मौसम में मुर्गियों की तेज गर्मी से करनी हो सुरक्षा, तो Murgi palan के व्यवसाय में अब गर्मियों के मौसम में ऐसे तैयार करें आदर्श शेड। हाँ दोस्तों, यह फिलहाल का है सबसे महत्वपूर्ण वीडियो। हाँ दोस्तों, यह फिलहाल की है सबसे बड़ी अपडेट कि अब गर्मियों के मौसम में तेज गर्मी से मुर्गियों को हो बचाना, तो अब ऐसे तैयार करें मुर्गियों के लिए गर्मियों से बचाव करने वाला आदर्श शेड। मुर्गियों के लिए आदर्श शेड बनाते हुए कौन कौन सी बातों की आपको यहां पर जानकारी लेनी चाहिए, मुर्गियों के लिए आदर्श शेड बनाते हुए कौन सी बातों की तरफ ध्यान आकृष्ट करना चाहिए और वह कौन सी बातें हैं कि जिनका इस्तेमाल करके अब गर्मियों के मौसम में आप आदर्श शेड तैयार करके तेज गर्मी से मुर्गियों का 100% कर सकते हो यहां पर बचाव। इसके बारे में सटीक जानकारी प्राप्त करने के लिए यह वीडियो आप शुरुआत से लेकर यहां पर अंत तक देख लीजिए। यह वीडियो अंत तक देखते हुए यदि आपको पसंद आ जाए तो जरूर इस वीडियो को यहां पर एक लाइक कर दीजिए। ज्यादा से ज्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक यह वीडियो पहुंचाने के लिए जरूर इस वीडियो को यहां पर शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए जरूर इस वीडियो की लिंक यहां पर शेयर कर दीजिए। रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना, तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर अनुरोध करता हूं कि आप सभी मुर्गी पालक भाइयों को और किसान भाइयों को तो मैंने अपना यहां पर माना है और आखिरी सांस तक आप सभी को मैं अपना ही मानता रहूंगा।
यदि आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य यहां पर मानते हो तो जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आ जाइए। वहां पर आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा और बगल में घंटी आएंगी, इस घंटी को आप टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा दोस्तों, और ऑल इस नोटिफिकेशन को अगर आप दबा लोगे तो आपको आने वाला हर वीडियो आपको यहां पर समय समय पर मिलता रहेगा। तो देखिए दोस्तों, सामान्य मुर्गी पालक भाइयों के लिए सबसे महत्वपूर्ण वीडियो कि तेज गर्मी से मुर्गियों का बचाव करने के लिए अब गर्मियों के मौसम में ऐसे तैयार करें आदर्श शेड, जिस आदर्श शेड की वजह से आपकी मुर्गियों को अब गर्मियों की तकलीफ सौ प्रतिशत नहीं होगी। ऐसे में फिर यह आदर्श शेड बनाते हुए कौन कौन सी बातों को ध्यान में रखना होगा और किस प्रकार से गर्मियों से बचाव करने वाला आदर्श शेड बनाना है, इसके बारे में सटीक जानकारी देने वाला यह वीडियो आप शुरुआत से लेकर अंत तक देख लीजिए और इसी प्रकार से आदर्श शेड बना दीजिए ताकि आपको होगा यहां पर सौ प्रतिशत फायदा। तो दोस्तों, मैं तो आपको आदर्श शेड कैसा बनाना है इसकी जानकारी दूंगा, लेकिन उससे पहले आप सभी के लिए खुशखबरी है दोस्तों कि आपकी सेवा करने के लिए हमने इंडियन मुर्गी पालन के नाम से अब नया व्हाट्सएप ग्रुप बना दिया है। अगर आप इस व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना चाहते हो तो मुफ्त में जुड़ सकते हो। जुड़ने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक है, उस लिंक को टच कर दीजिए और मुफ्त में हमारे साथ जुड़कर हमारे इंडियन मुर्गी पालन के वीडियो की सहायता की वजह से इस व्यवसाय में दिन दुगनी और रात चौगुनी यहां पर प्रोग्रेस कर लीजिए। ये बात हो गई दोस्तों यहां पर इंडियन मुर्गी पालन के व्हाट्सएप ग्रुप की। अब जिक्र करते हैं दोस्तों इससे भी बड़ी डेवलपमेंट कि हमने आपकी सेवा करने के लिए यहां पर जो है दोस्तों लॉन्च कर दिया है ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम। हां दोस्तों, कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक, गुजरात महाराष्ट्र की सीमाओं से लेकर अरुणाचल की सीमाओं तक, अब भारतवर्ष का कोई भी मुर्गी पालक भाई बिना मार्गदर्शन के वंचित नहीं रहेगा, क्योंकि उत्पादन से लेके बिक्री तक, प्रोडक्शन से लेके मार्केटिंग तक, यहां से आगे हम करेंगे मार्गदर्शन, जिसमें फीड का खर्चा घटाना होगा, बीमारी आने से पहले और आने के बाद सटीक जानकारी, समय समय पर मुर्गियों का टीकाकरण, समय समय पर चूजों का टीकाकरण, हैचरी का इस्तेमाल करते हुए ज्यादा से ज्यादा चूजों का प्रोडक्शन और तैयार होने वाला देसी चूजा, देसी अंडा, देसी मुर्गी, देसी मुर्गा, इनके मार्केटिंग के लिए पूरी पूरी सहायता जरूर हम आपको यहां पर प्रोवाइड करेंगे। अगर आपको भी हमारे साथ जुड़ना है और इस व्यवसाय से यदि लाखों का मुनाफा प्राप्त करना है तो हमारे साथ जुड़ने का है आसान तरीका कि संपर्क कीजिए चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर। वहां पर संपर्क करने के साथ ही आपकी बातचीत हो जाएंगी मेरे साथ, यानी खुद उदय लाड सर के साथ। और मेरे साथ बातचीत होने के बाद सभी बातें मैं आपको समझाऊंगा, किस प्रकार से मार्गदर्शन है बताऊंगा। और उसके बाद मेरा फोन पे गूगल पे नंबर जो होगा बयासी पैंसठ जीरो अट्ठासी चार से साठ दूंगा, उस पर पांच सौ रुपए भेजकर स्क्रीनशॉट आपको है भिजवाना दोस्तों। और एक बार आप मेरे साथ जुड़ गए तो दुनिया की कोई भी ताकत आपको Murgi palan के व्यवसाय से लाखों का मुनाफा प्राप्त करने से वंचित नहीं कर पाएगी। तो दोस्तों ये हो गई ट्रेनिंग के लिए बात और व्हाट्सएप ग्रुप की बात। अब बात करते हैं गर्मियों के मौसम में शेड किस प्रकार से होना चाहिए। देखिए दोस्तों, तेज गर्मी अब गिरने लगी है दोस्तों। भारत के अधिकांश इलाके में अब 30 डिग्री सेल्सियस से ऊपर दोपहर में तापमान जा रहा है और बहुत जल्दी आपको तापमान 35 डिग्री क्रॉस करता हुआ दिखाई देगा। जैसे जैसे तापमान 30 डिग्री सेल्सियस के ऊपर जाएगा, मुर्गियों को वहां पर जो है दोस्तों ये दिक्कतें पैदा करता है। ऐसे में दोस्तों सही शेड होना बहुत जरूरी है। ऐसी परिस्थितियों में दोस्तों एक बात की जानकारी रखिए कि बाहरी वातावरण से यदि आपका शेड 4 से 5 डिग्री सेल्सियस से दोस्तों कम तापमान वाला होगा तो ऐसे में मुर्गियों को कोई भी तकलीफ नहीं होगी और आपके फार्म का मॉर्टिलिटी रेट जीरो हो जाएगा। मैंने देखा है दोस्तों कि बहुत सारे शेड क्या है कि ऊपर के टीन के पतरे हैं दोस्तों, नहीं तो सीमेंट के पतरे हैं। ऐसे में सूरज की तपिश उस पर गिरती है और अंदर का तापमान भी फार्म के बढ़ जाता है, जिससे मुर्गियों को तकलीफ होती है। मुर्गियां पहले हाँफती है, शरीर का पानी हो जाता है कम और उसके बाद डिहाइड्रेशन का शिकार होने से मुर्गियां हार्ट फेलियर का शिकार होकर वहां पर एक्सपायर हो जाती है। ऐसे में दोस्तों कुछ सावधानियां शेड के बारे में बरतोगे तो 100% दोस्तों आप मुर्गियों की जान यहाँ पर बचा पाओगे। जैसे कि सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है कि दोस्तों जो तिरपाल चारों तरफ से होंगे उनको आपको खुला करना है, ताकि जो हवाएं आएंगी तो अंदर आती जाती रहेगी, जिससे वहां पर वेंटिलेशन बढ़िया हो जाएगा।
उसके बाद जो ऊपर का टिन होगा दोस्तों, यानी कि ऊपर की रूफ होगी, जिसे हम टीनों का पतरा या सीमेंट का पतरा कहते हैं, वो रूफ जो होगी जैसे टेरेस कह लेंगे दोस्तों, तो उस पर जो है दोस्तों सूरज की तपिश गिरेंगी तो तापमान बढ़ेगा ना। तो ऐसे में एक काम कीजिए कि आपके पास तुअर का जो बचा हुआ कूड़ा होगा या उसके साथ दोस्तों कुछ भी हो आपके पास, जो वहां पर पत्तियां होगी, जो हमारे पास गन्ना होता है ना, गन्ने की सूखी पत्तियां, उनको लीजिए, ऊपर से पूरा फैला दीजिए। फैलाने के बाद दोस्तों आपको रुकना नहीं है, आपको डेढ़ दो इंच का नहीं तो कम से कम आधा फीट का वहां पर जो है लेयर देना है। और उसके बाद चारों तरफ से आप क्या कीजिए दोस्तों कि वहां पर जो लताएं होगी तो उनको लगा दीजिए, यानी कि जो पंपकिन की लता होगी दोस्तों, यानी कि छोटे-छोटे जो पौधे होंगे कि जो बहुत गति से बढ़ेंगे, तो उनको वहां पर चार पांच तरीके से लगा दीजिए दोस्तों चारों तरफ से, और उनको ऊपर छोड़ दीजिए। लताएं जब ऊपर जाएगी उस गन्ने के जो वहां पर सूखी पत्तियां उन पर फैलेगी तो उस पर पानी होने की वजह से वेंटिलेशन बहुत बढ़िया यहां पर हो जाएगा। जो सूरज की तपिश आएगी वो गिरेगी पहले तो उन पत्तियों पर, कौन सी, तो हमने जो पौधे लगाए उस पर, उसके नीचे होगी फिर गन्ने की वहां पर जो सूखी पत्ती, तो इससे क्या होगा दोस्तों कि नीचे डायरेक्टली सूरज की तपिश जाएगी नहीं, तो इससे डायरेक्टली कांटेक्ट में हमारा रूप जो है वो नहीं आएगा, इसलिए अंदर का तापमान अपने आप चार से लेके पाँच डिग्री घट जाएगा दोस्तों। यकीन नहीं कर पाओगे कि इससे 20 से लेके 30 प्रतिशत मुर्गियों क्या जो है दोस्तों मॉर्टेलिटी रेट कम कर सकते हैं दोस्तों हम यहाँ पर। और जो चारों तरफ से आपने वो लताएं लगा दी है तो उससे भी अंदर जो वेंटिलेशन आएगा तो ठंडी हवाएं फेंकेगा। तो इससे दोस्तों क्या है कि ज़ीरो बजट में आप तेज़ गर्मी से निपट सकते हो। और शेड इस प्रकार से बहुत ज़्यादा खर्चा है क्या, ज़ीरो रुपये खर्चा है, तो इससे क्या होगा, वेंटिलेशन होगा और आपका ये आदर्श शेड जिसमें कि खर्चा ज़ीरो है लेकिन गर्मियों के लिए बहुत आदर्श हो जाएगा और आपकी मुर्गियों की सौ प्रतिशत यहाँ पर जान बचा ले जाएगा। दूसरी तरफ दोस्तों यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है कि ज़्यादा से ज़्यादा पानी मुर्गियाँ कैसे पिएंगी इस पर ध्यान दीजिए और कुछ मटके खरीद कर लाइए दोस्तों, उन मटकों को ज़मीन में गाड़ दीजिए छाव के नीचे, और वहाँ पर जो है दोस्तों साइड से वहाँ पर जो खल्ली का बचा हुआ ये होता है ना, खल्ली जिसमें पैक करके आती है, जो बोरी कहते हैं, तो उसको लपेट दीजिए और उसके ऊपर से कॉटन का कपड़ा लगा दीजिए और उसमें पानी पहले से डाला हुआ होगा, देखिए तो पानी डालते रहेंगे साइड से तो पानी ठंडा हो जाएगा। और अगर यह पानी आप जो है उनके ड्रिंकर में डाल दोगे, ठंडा पानी और कुछ नॉर्मल पानी, तो ज़्यादा से ज़्यादा मुर्गियाँ पानी पिएगी और मुर्गियाँ ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएगी तो अपने आप दोस्तों हमारे प्रॉब्लम का यहाँ पर सोल्यूशन निकल जाएगा।
तो इस प्रकार से शेड की रचना को आप एडजस्ट कर लीजिए और थोड़ा पानी पर ध्यान दीजिए कि मुर्गियाँ कैसे पानी ज़्यादा पिएगी और थोड़ा नमक का इस्तेमाल तेज़ गर्मी में बढ़ा दीजिए ताकि डिहाइड्रेशन मुर्गियों का नहीं होगा और मुर्गियाँ यहाँ पर जो मॉर्टिलिटी रेट होगा फार्म का वो सौ प्रतिशत घट जाएगा। ये आसान तरीके होते हैं दोस्तों जो मैं मेरे ऑनलाइन सेशन में लेता हूँ, जिस माध्यम से मेरे साथ जो मुर्गी पालक भाई जुड़े हैं उनका फार्म का मॉर्टिलिटी रेट बेहद कम होता है दोस्तों और वो बहुत बढ़िया तरीके से आगे बढ़ जाते हैं। तो ऐसे में दोस्तों अगर आपको भी आगे बढ़ना है, लाखों का मुनाफा इस व्यवसाय के माध्यम से कमाना है तो हमारे साथ जुड़ जाइए। जुड़ने के लिए दोस्तों आप क्या कीजिए, कॉल कीजिए चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर, जहां पर आपकी और मेरी बातचीत हो जाएगी। मैं आपको फिर एक बार समझाऊंगा किस प्रकार से आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं, इंडियन मुर्गी पालन के साथ जुड़ सकते हैं। और आपको उसके बाद सब बातें अच्छी लगी तो बयासी पैंसठ जीरो अट्ठासी चार सौ आठ ये मेरा फ़ोन पे गूगल पे नंबर होगा। फिर एक बार बोलता हूँ, बयासी पैंसठ जीरो अट्ठासी चार सौ साठ, eight two six five zero double eight four six zero, इस पर आपको पाँच सौ रुपये भेजकर स्क्रीनशॉट भिजवाना है। अगर इतना कर दोगे तो दोस्तों हमारी जोड़ी पक्की हो जाएगी और आपकी हर तकलीफ़ को मैं दूर करूंगा, जिसके माध्यम से आप इस व्यवसाय के माध्यम से आसानी से लाखों का मुनाफा कमा पाओगे। और साथ ही साथ दोस्तों हमने इंडियन मुर्गी पालन के नाम से नया व्हाट्सएप ग्रुप ओपन कर दिया है। इस व्हाट्सएप ग्रुप में आप जुड़ने के लिए दोस्तों इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक को टच कर दीजिए। अगर आप टच कर दोगे तो मुफ्त में हमारे साथ जुड़कर सेवाएं प्राप्त करोगे, जिससे लाखों का मुनाफा प्राप्त करने के लिए नए नए वीडियो आपको मिलते रहेंगे। तो दोस्तों आज का यह पूरा वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट सेक्शन में लिख कर भेजिए। आपका शेड किस प्रकार से है दोस्तों, व्हाट्सअप नंबर चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर नाम पते के साथ फ़ोटो भिजवा दीजिए। कुछ गलतियां होगी तो मैं बता दूंगा। पसंद आया होगा वीडियो लाइक कीजिए, किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए वीडियो के लिंक को शेयर कर दीजिए। रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर अनुरोध करता हूं। दोस्तों आप सभी को तो मैंने अपना माना है, आखिरी सांस तक आप सभी को अपना ही मानता रहूँगा। यदि आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हैं तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आ जाइए। आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको यहाँ पर समय समय पर मिलता रहेगा। तो दोस्तों ऐसा ही एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त उदय लाड आप सभी के चहेते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर आपको मिलता रहूँगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत आभार।